सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप लोग के पास भी credit card है और इस credit card का पैसा को आप अपने अकाउंट में ट्रांसफर करना चाहते हैं तो किस तरीके से करेंगे। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बिल्कुल लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूं। मेरे पास देख सकते हैं गाइस की दो credit card पड़ा हुआ है, जो कि एक है वन कार्ड का और दूसरा मेरे पास यहाँ पे Bharat Pe credit card पड़ा हुआ है। दोस्तों तो मैं इस credit card से अपने अकाउंट में पैसा को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ आप लोगों को जो कि डायरेक्ट इस credit card का पैसा अपने अकाउंट में जो कि डायरेक्ट मैं इस credit card से अपने अकाउंट में पैसा को ट्रांसफर करके दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आप लोग भी चाहते हैं कि credit card का पैसा अपने अकाउंट में ट्रांसफर करें तो किस तरीके से करेंगे, वो सारा तरीका स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि कैसे आप इस credit card का पैसा जो कि अपने अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना सबसे पहले फ़ोन पे ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना फ़ोन पे जो कि ओपन कर लिया हूँ। फ़ोन पे ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है। आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, सी ऑल लिखा हुआ है, इस वाले पर आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद और थोड़ा नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद एक ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, रेंट पेमेंट है, इस वाले पर आप जो कि क्लिक करेंगे। रेंट पेमेंट यहाँ न्यू लिखा हुआ है, इसी वाले पर आप क्लिक करेंगे। और करने के बाद जो है गाइस यहाँ पर आपको कई ऑप्शन मिलेंगे। होम शॉप रेंट है, सोसाइटी मेंटेनेंस है, ब्रोकन पेमेंट है। तो यहाँ पर हम होम शॉप रेंट वाले पर क्लिक किए हैं, आप भी जो है इसी पे क्लिक कर लीजिएगा। सो चलिए हम इस वाले पे क्लिक करते हैं। करने के बाद जो है गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे रेंट अमाउंट डालना है। तो यहाँ पे आपका मिनिमम अमाउंट जो है इसमें 1000 रुपये लेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टीज नेम में आप यहाँ पे फिल कर देंगे। फिल करने के बाद यहाँ नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस वाले पे आप क्लिक करेंगे। करने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। सो गाइस यहाँ पे आपको कई ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आप चाहे तो डायरेक्ट बैंक में भी ले सकते हैं या फिर भीम यूपीआई के माध्यम से भी ले सकते हैं। सो दोस्तों उससे पहले आपको क्या करना है, लैंड लॉर्ड नेम में यहाँ पे आपको नेम डाल देना है। और उसके बाद मोबाइल नंबर यहाँ पे ऑप्शनल है, आप चाहे तो इस बॉक्स में मोबाइल नंबर दे सकते हैं या इसको छोड़ भी सकते हैं। सो दोस्तों तो चलिए मैं यहाँ पे बैंक अकाउंट से ही आप लोगों को करके दिखा देता हूँ, क्योंकि बैंक अकाउंट आप लोगों को आसानी होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट वाले पे क्लिक करते हैं और यहाँ से आप अपना बैंक अकाउंट जो कि अगर ऐड किए हुए हैं तो ले लेंगे। अगर आपका पहले से ऐड नहीं है तो यहाँ आपको प्लस का आइकन मिलेगा, इस वाले पर आप जो कि क्लिक करेंगे और करने के बाद जो भी आपका बैंक अकाउंट रहेगा यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपका बैंक रहेगा मान लीजिए यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर एंटर करना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट करेंगे तो आपका बैंक जो कि यहाँ पर ऐड हो जाएगा। सो मेरा बैंक यहाँ पर ऐड किया हुआ है, चलिए मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ।
तो मैं यहाँ पे अपना बैंक जो कि सिलेक्ट कर लिया हूँ, जो कि आप सभी देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे बैंक जो कि सिलेक्ट कर लिया हूँ। अब चलिए नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन है, इस वाले पर हम क्लिक करते हैं और करने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पे अब आपको कार्ड नंबर जो कि एंटर करना है। सो चलिए मैं यहाँ पे अपना कार्ड नंबर जो कि एंटर करता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा यूज अनदर credit card लिखा हुआ है, इस वाले पर आप क्लिक करेंगे और करने के बाद आपके सामने यहाँ कुछ बॉक्स खुल जाएगा। तो आपका credit card का जो भी नंबर है वो इस बॉक्स में आप फिल करेंगे। आप अपना credit card का नंबर इस बॉक्स में फिल करेंगे और एक्सपायरी डेट जो है वो इस बॉक्स में आप फिल कर लेंगे और CVC number जो है वो यहाँ पे फिल कर लेंगे। सो चलिए मैं इसको फिल कर लेता हूँ। सो दोस्तों तो मैं यहाँ पे अपना कार्ड नंबर जो कि एंटर कर लिया हूँ। चलिए पे रेंट वाले पे हम क्लिक करते हैं। सो क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको प्रोसेसिंग में रहेगा, उसके बाद आपको credit card के पेज पर लेकर चला जाएगा। सो चलिए मेरा यहाँ पे आ गया है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक OTP आएगा। चलिए हम थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। तो मेरा OTP आ गया है। चलिए हम यहाँ पे OTP जो कि एंटर कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे OTP enter कर लिया हूँ। चलिए कंफर्म वाले पर हम क्लिक करते हैं। सो दोस्तों तो जैसे ही आप कंफर्म करेंगे तो कुछ ही देर में आपका पैसा जो कि इंस्टेंट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। सो देख सकते हैं मेरा अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। मेरे अकाउंट में 1000 रुपये जो कि अभी के अभी ट्रांसफ़र कर दिया गया है। सो दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप लोग भी credit card का पैसा जो कि अपने डायरेक्ट अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। सो गाइज अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।